हेलो गाईज, वेलकाम डूटे की आसर यूटिव चनल और गाईज, अगर आप मुस्से पुछते हो कि 15-16,000 का बजट है, सबसे बैस स्मार्टफोन अभी इंडिया में फिलाल कौन सा अविलिबल है, तो मैं सीधा रेकमेंड करता हूँ Poco X2 को, लेकिन अब इसको कंपीट करने के लिए, सामसंग ने अपना लौज कर दिया, सामसंग केलक्सी M31, और मेरी प्रिवियस M31 की वीडियो में, आप में से बहुत सारे लोगों ने आपर कमेंट करा, पुछे कि बाई, Poco X2 लिया जाए, यह सामसंग M31 लिया जाए, तो मैंने सुचे कि क्यों ने 0.2 पॉइंट वाला कमपाजन करके आपको एक्जेक्ली में बता दू, कि आपके लिए सामसंग M31 बेटर है, यह Poco X2 बेटर है, तो शौट बेस आपको कमपाजन करके बताने वाला हूँ, करने करते हैं, तो शी जी बात करने डिया एक वीड़ियो को लाइक यह वीडियो आपको बताव को यह आपको, आपको बोर नी करूआ कि कि सिधा पॉइंट पर बात करेंगे क्या कि effort किस किस को लेना चाहिए, और POCO X2 किस case के लिए यहाँ पर better है चलिए सबसे पहले बात कहले तो है यहाँ पर price point और variant के बारे में तो दोनों ही की phone में यहाँ पर जो base Windows में आपको 6GB की रहाँ, 14GB से start होता है जो M31 है वाँ आपको सिर्फ 15,000 पर मिलता है 6.4 इंच का water drop notch के साथ में Super AMOLED का Full HD Plus Solution वाला display मिल जाता है तो Samsung के generally display काफी जबतर से थे, especially जो AMOLED display तो display यहाँ पर यह phone में कमाल का मिल जाता है चिपकी POCO X2 में जो आपको IPS panel मिलता है 120Hz वगरा वो ठीक है लेकिन AMOLED के जो color वगर है वो आपको IPS में नहीं मिलते है तो वो हिसाब से जो आपको better display मिलता है यहाँ पर Samsung के phone में as compared to POCO X2 से दूसरी चीज जो के Samsung M31 में आपको better दिखने को मिलती है वो इसका triple card slot दोसरी में के साथ में आप यहाँ पर M31 में SD card अलग से लगा सकते हो जिपकी POCO X2 में आपको hybrid slot दिखने को मिलता है तो वो तीनों चीज आप साथ में use नहीं कर पाते हो तो इसलिए यहाँ पर यह चीज में भी Samsung M31 आके as compared to POCO X2 से तीसरी चीज जो के M31 में आपको बेटर दिखने को मिलती है वो इसका selfie camera यहाँ पर आपको 32 Megapixel का selfie camera दिखने को मिलता है जिपकी POCO में आपको 20 Plus 2 Megapixel का dual camera जरूर है लेकिन POCO का जो decent enough आपको selfie camera मिलता है लेकिन अगर आप M31 से compare करोगे तो कईना के M31 में आपको ज़्यादा detailing मिल जाती है as compared to POCO X2 से चोती चीज जो के M31 में आपको better मिल जाती है वो इसका monster battery life यहाँ पर आपको 6000 image की monster battery देखने को मिल जाती है जिबकि POCO X2 में भी decent है 4500 image की battery लेकिन यह दोनों की battery life को अगर आप compare करते हो तो M31 आगे as compared to POCO X2 से पांच वी चीज जो के आपको M31 में better देखने को मिलती है वो है यहाँ पर इसका price point मतलब आपको जो है same जो variant 64 से start होता है लेकि जो Samsung का phone है वो आपको 1000 cheaper मिल जाता है as compared to POCO X2 से तो यह भी यहाँ पर matter करता है चटी चीज जो के आपको जो Samsung के phone में better मिल जाती है वो है इसकी availability पांच मार्च से यहाँ पर इसका पहला flash sale रहने वाल है और POCO के flash sale के बारे में पहले आपको बता देता हूँ के तीन से चार flash sale already हो चुके और आसानी से नहीं मिलता है अभी भी कितने ऐसे यूजर है इसके पास पैसा भी है खरीदना भी है लेकिन खरीद नहीं पाते है जास्ट विकास अफ डेट स्टूपिड flash sale तो के POCO और Xiaomi के जो आप सभी को पता है पहले से चलता है लेकिन जो Samsung M31 का भी flash sale रहने वाल है लेकिन Samsung M30s के टेम नहीं देखके हमने M30 के टेम पर देखके अच्छे खासे गंटे के लिए यहाँ पर इसके flash sale चलते है तो आराम से जिसके पास पैसा है वो जिसको phone पसंदे हो आराम से जाके purchase कर सकते है तो availability और buying experience जो है वो भी आपका M31 में better रहने वाल है as compared to Poco X2 से तो guys यह सारी चीज़े थी जो कि आपका M31 में better मिल जाती थी as compared to Poco X2 से तो क्या Poco X2 बेकार device है ऐसा बिलकुल भी नहीं है अब मैं आपको Poco X2 की जो best चीज़े है as compared to M31 से उसके बारे मैं आपको बता देता हूँ सबसे पहली चीज़ जो के Poco X2 की बढ़िया है वो इसकी bill quality and design Poco X2 में आपको front में और back में actual glass मिलता है Gorilla Glass 5 के साथ में दिखने में भी काफी attractive है और gradient finish आपको देखने को मिल जाता है जबकि वही चीज़ अगर मैं M31 में देखोगे तो काफी boring सा design मिल जाता है और जो body भी आपको plastic की देखने को मिलती है तो अगर आपको looks and design matter करता है bill quality in hand feel matter करता है तो definitely आप जा सकते हो Poco X2 के साथ में क्योंकि M31 की bill and design काफी poor आप बोल सकते हो दूसरी चीज़ जो के Poco X2 में आपको better देखने को मिल जाती है वह है इसका display IPS display जरूर है लेकिन 120 Hz का refresh rate वाल इस display मिल जाता है जो के futuristic technology आप बोल सकते हो और in future अगर आप 2-3 साल यहाँ पर यही device को इस्तेमाल करोगे तो game जो इसको support करता है यह display के refresh rate को वह आपर आ जाता है तो काफी बढ़ियर तरीके साब को experience हो जाएगा जिपकि Samsung में AMOLED ज़रूर मिल जाता है लेकिन 120 Hz की fluidness है वह आपको Samsung में नहीं मिलने वाली तो यह हिसाफ से जो है आपको यहाँ पर Poco का display better मिल जाता है refresh rate or smooth मिल जाता है as compared to M31 से तीसरी चीज़ जो के आपको Poco X2 में better देने को मिल जाती है voice की performance यहाँ पर आपको snapdragon का 730G मिल जाता है जिपकि जो है Exynos का 9611 आपको देखने को मिलता है Samsung के device में तो अगर आप compare करोगे तो Samsung का जो chipset है वो भी decent enough मा बोलूँगा price point के हिसाफ से लेकिन अगर आप 730G से compare करते हो तो चाए वो gaming की बात हो या और day to day task अगर आप करते हो या editing वगरा करते हो जो इसका GPU है वो काफी powerful है Exynos के जो माली का GPU के साथ में आता है तो processor power अगर आपको अपने device में चीए तो आपके लिए better है Poco X2 as compared to Samsung M31 से चोती चीज़ जो के आपको M31 से better मिल जाती Poco X2 में वो है इसका rare camera आपने सही सुना क्योंके यहाँ पर Samsung में भी आपको 64 Megapixel का COD camera मिलते है Xiaomi या Poco आप जो भी बोले हो Poco में भी आपको 64 Megapixel का COD camera मिलते है लेकिन जो Samsung का phone इसमें आपको Samsung का GW1 sensor मिल जाता है चीज़ की Poco में Sony का flagship sensor IMX 686 मिल जाता है क्योंके 2020 में आपको बहुत सारे smartphone flagship phone में देखने को मिलेंगे तो कहीं न कहीं अगर आप main sensor को देखते हो तो आपको better मिल जाता है यहाँ पर Poco X2 में as compared to यहाँ पर Samsung M31 से पांचवी चीज़ जो के आपको जो Poco X2 में better देखने को मिल जाती है वो है इसकी fast charging की capability मतब यहाँ पर आपको out of the box 27 watt का fast charger मिल जाता है च्योंके 70 minute में यहाँ पर आपके phone को 0 to 100% charge कर जाता है जिबकि Samsung में 6000 mAh की battery ज़रूर मिल जाती है लेकिन वही पुराना सा 15 watt का आपको normal सा fast charger मिल जाता है जो कि आपको phone को charge करने में 2 घंटे का भी उपर का time लगाएगा वगरा fast charging की technology देखते हो तो आपको Poco X2 में far better मिल जाती है इस compared to Samsung Galaxy M31 से च्छटी चीज जो कि आपको Xiaomi या Poco के device में आप बुल सकते हो बेटर मिल जाती है वो है आयर ब्लस्टर आयर ब्लस्टर जो इस्तिमाल करता तो असको माल पता है इसकी importance क्योंकि वहाँ पर आप TV AC electronic music player वगरा आप सारी चीज़े remote as a remote आप अपने फोन को इस्तिमाल कर सकते हो जो कि Samsung के phone में यह चीज मिसिंग है तो यह चीज फीचर जो है आपको Poco में better मिल जाते हैं तो यह तो यह तो यह तो यहाँ पर दोना phone के pros and cons आप इसमें से decide कर सकते हो कि भाई आपके लिए M31 है आप कौन से टाप के user हो M31 पसंद है यह Poco X2 आपके लिए better है तो मैंने यहाँ पर डारिक लिए आपको differentiate करके बीना time waste करें बता दियो तो यह आपका differentiate था अगर आप मुझसे पुछते हो कि भाई आपके इसाफसे कौन से better है value for my device है अगर आप मुझसे पुछो कि भाई दोनों में से आप कौन से device लेते हैं तो definitely मैं जाता Poco X2 के साथ में क्योंकि मेरे requirement को वो जादा suit करता है हो सकता है कि आप मतब आपको एकदम बहुत जादा heavy user नहीं हो लेकिन आपको AMOLED चीह है आपको बड़ी battery चीह है outdoors में आप जादा रहते हो तो आप M21 आपके लिए better है लेकिन मेरा जैसा यह इस्तेमाल करता हो उस हिसाफ से मेरे लिए Poco X2 better है तो percent to percent रहता है अगर आप पुछे कर दोनों में से best device है तो कई device better नहीं है दोनों ही अपनी जगे पे काफी ज़दा value for money device है पर क्या मुझे comment section ने बताना आपको यह point to point वाला comparison कैसा लगा क्या आपके सारे confusion जो थे वो दूर हुए नहीं हुए जैसा भी आपको comparison लगा मुझे बताना नीचे comments में और आपके इसाफ से 15-16000 की range में क्या Poco X2 better device है क्या Samsung M31 better device है मुझे ज़रूर बताना नीचे comments में है